Hello everyone, welcome back to our channel Kashmir Food Fusion. Click on the subscribe button here to subscribe to our channel and press the bell icon button to remain updated. आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे bakery style coconuts कैसे बना सकते हैं। ये कमर्शियल रेसिपी है इन coconuts की, that means ये वही रेसिपी है सेम जो आपको बाज़ार में coconut सब खाते हैं उन्हीं की। इनमें कोई भी डिफरेंस आपको नहीं लगेगा। आप बना के पहले ट्राई कीजिएगा और फिर कमेंट कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं ये बाहर से बहुत क्रंची है और अंदर से ये सॉफ्ट है। ये देखिए, ये बाहर से क्रंची है और अंदर से सॉफ्ट है। यह हमने स्पेशली आपके लिए ईद पे बनवाया बनाया है आपको दिखाने के लिए आप कैसे घर पे बना सकते हैं। इंग्रेडिएंट्स में हमने यूज़ किया है हंड्रेड ग्राम्स डेसिकेटेड coconut, सौ ग्राम हमने लिया है जिसको कश्मीर में पीसित खुपर कहते हैं वो। फिर इसमें यूज़ किया है हमने शुगर या खांड, ये पाउडर नहीं है, सीधे शुगर है, 200 ग्राम, सात ग्राम। और ये एग वाइट से बनता है तो हमने चार एग्स के वाइट्स लिए हैं ठुल सफ़ेदी, और हम पर एग वाइट के हिसाब से आपको बाकी क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के रखेंगे, आप चेक कीजिएगा। फिर हमने यूज़ किया है वैनिला एसेंस, आप इलायची पाउडर या कोई और एसेंस भी ले सकते हैं जो अवेलेबल होगा। फिर हमने यहाँ पे आलमंड्स या बादाम यूज़ किए हैं। तो सबसे पहले जो हमें ये एग वाइट्स हैं ये सेपरेट करने हैं एग योक से, तो हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, बहुत ही केयरफुली आपको जो ये ठुल सफ़ेदी है ये सेपरेट करनी है इस योक से, जिसको कश्मीरी में जून कहते हैं, वो सेपरेट करके रखना है। और एग वाइट से ठुल सफ़ेदी ही चाहिए, उसी से ये बनता है। तो आप बहुत ही केयरफुली ये सेपरेट करके रख देंगे और योक्स अलग रख देंगे। जैसा कि मैं बार बार बोल चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पर एग के हिसाब से क्वांटिटी देकर रखी होगी, आप वो चेक करेंगे अगर आपको कोई और कन्फ्यूजन होगा। तो अब आप ये एग वाइट्स लेंगे एक मिक्सिंग बोल में और इसमें हम डाल देंगे, हल्का सा पहले आप फेंटेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे शुगर या खांड, चीनी इसको बोलते हैं। इसमें हमें झाग नहीं लाना है पूरा, इसमें हमें शुगर या चीनी खांड ऐड करना है और फिर थोड़ा सा और मिक्स करना है इसी विस्कर से। ये देखिए, तो ये पाउडर शुगर नहीं लिया है हमने, इसलिए जो घर पे अवेलेबल आपको शुगर होता है वो लिया है। फिर मिक्स करने के बाद जब इसको थोड़ा सा झाग आएगा, बहुत झाग नहीं लाना है इसमें, अच्छे से बस मिक्स करना है ये। उसके बाद आप गैस बर्नर पे एक पतीले में रख देंगे पानी और उसको उबालेंगे और फिर ये जाएगा उसके ऊपर। लेकिन पहले हम डाल देंगे इसमें वैनिला एसेंस। ये हमने डाल दिया है तकरीबन आधी छोटी चम्मच। अगर आपके पास वैनिला एसेंस नहीं है, जो भी एसेंस होगा आप वो ऐड कर दीजिएगा, या इलायची पाउडर है वो ऐड कर दीजिएगा एग्स की बैड स्मेल भगाने के लिए।
देखिए, अब मैंने पतीला रख दिया था पानी लेके गैस के बर्नर पे। अब उबल रहा है पानी तो हम उसके ऊपर ये बोल रख देंगे और फिर हमें मिक्स करना है। जब और हमें चेक करना है टेम्परेचर इसका अपनी फिंगर डिप करके इसमें, जब तक ना हमें गर्म हो फील, ये मिक्सचर जो है ये गर्म हमें होना चाहिए फील अपनी फिंगर पे। तो ये देखिए, मैंने फ़र्स्ट टाइम चेक किया, ये अभी ठंडा ही था तो मैं इसको इसी पे रख दूँगी और विस्कर से ऐसे स्टर करती रहूँगी। आप देख सकते हैं यहाँ से उबल रहा है पानी, भाप निकल रहा है, वेपर्स। अब हम फिर से चेक करेंगे आफ्टर सम टाइम और ये गर्म हो चुका है। मैंने फिंगर से टच किया और ये गर्म था, तो अब हम ये बोल नीचे उतार देंगे। तो ये इन अ वे कुक हो जाता है इस पर यहाँ पे। इसके बाद जब ये गर्म ही होगा उसके बाद आप इसमें ऐड कर देंगे डेसिकेटेड coconut 100 ग्राम, 100 ग्राम पीसित खोपरा, और इसको अब आप मिक्स करेंगे किसी भी स्पून या चम्मच वगैरह से, स्पैटुला से मिक्स करेंगे अच्छे से। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है in the quantities, description box में मैं आपको पर Egg की क्वांटिटी दे के रखूँगी। ये जो coconut बनते हैं ये पर Egg वाइट के हिसाब से बनते हैं। अब यहाँ पे हम लेंगे एक पैन और उसको बर्नर पे रखेंगे और फ्लेम रखेंगे आप लो, और लो फ्लेम पे हमें इसको कुक करना है। अब इस मिक्सचर को जो हमने coconut का बनाया अभी, इसको आप कुक करना है लो फ्लेम पे। याद रखिए बिल्कुल भी हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम नहीं रखनी है किसी भी टाइम पे, सिर्फ लो फ्लेम पे इसको कुक करना है जब तक ना ये स्टिक करने लगे पैन पे। वह मैं आपको दिखा दूँगी तब कैसा ये दिखता है, तब तक आपको इसको लो फ्लेम पे ही करना है कुक। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टिक होने लगा है अभी भी, लेकिन हम इसको और फर्दर कुक करेंगे। तकरीबन पाँच से दस मिनट तक आपको इस प्रोसेस में लग जाएगा लो फ्लेम पे करने में, लेकिन जल्दबाजी कोई नहीं है और आपको हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम पे भी बिल्कुल नहीं करना है ये। It should be done on low flame. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नॉन स्टिक पैन पे आप स्टिक करने लगा है तो, और पानी ऑलमोस्ट इसका सारा एब्जॉर्ब हो चुका है जो भी इसमें वाटर कंटेंट होता। सो अब ये तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। अगर यहाँ पे आपको लगेगा कि ये ज़्यादा वाटर ही है, आप इसमें अभी भी और एक्स्ट्रा खोपरा डाल सकते हो या ये डेसिकेटेड coconut, या अगर आपको लगे कि ये ज़्यादा सूखा है तो फिर Egg वाइट डाल सकते हैं। जब भी आप पूरा ठंडा हो जाएगा, एब्सोल्युटली आपको इसको कूल डाउन करना है, बिल्कुल ठंडा होना चाहिए ये, तब जाके आप बेकिंग ट्रे पे रख देंगे इस तरीके से शीट और उसके ऊपर पार्चमेंट पेपर और उसके ऊपर फिर ये coconut डाल देंगे। ये वार्म भी नहीं होना चाहिए, गर्म भी नहीं होना चाहिए, ल्यूक वार्म भी नहीं, एब्सोल्युटली कोल्ड। आपको इसको रूम टेम्परेचर पे लाना है पूरा और फिर जाके आपको इसको बेक करने के लिए रख देना है बेकिंग ट्रे पे। ये देखिए, और फिर हमने इसमें डाल दिया है सेंटर पे एक आलमंड या बादाम। इसी तरीके से आप बनाएंगे ये।
जो हमने ये चार अंडे की जर्द सफ़ेदी ली थी, Egg वाइट्स हमने लिए थे चार, उससे हमें पाँच मीडियम साइज़ coconut बन गए थे। तो आप अकॉर्डिंगली फिर यूज़ कीजिएगा कितने आपको Egg वाइट्स चाहिए। यहाँ पे आप टैप करेंगे फिर ये थोड़ा सा ताकि ये स्टेबल हो जाए और मिक्सचर जो है वो अच्छे से बैठ जाए। और फिर आपको ओवन को रखना है प्री हीट करके 150 डिग्री पे, 150 डिग्री पे ओवन को आपको प्री हीट करना है। और फिर ये आपको coconut cookies बनानी है 20 मिनट तक 150 डिग्री पे ही बेक करनी है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तैयार होके निकली है, ठंडा होके आप इसको चेक करेंगे और ये ब्रेक होके अंदर से बिल्कुल वही सेम coconut है जो आप ईद पर लाते हैं बाज़ार से। और जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ, हमने चार Egg वाइट्स लिए थे सफ़ेदी, और उससे जो अंडे की सफ़ेदी है उससे हमें पांच मीडियम साइज़ कोकोनट्स बनने थे। और फर्दर मैं आपको पर Egg के Egg वाइट के हिसाब से लिख के रखूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाकी जो भी इसमें चाहिए आपको इंग्रेडिएंट्स, सो that अगर आपको ज़्यादा बनाने होंगे तो उसके अकॉर्डिंग आप बनाएंगे। अब आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इंशाल्लाह अच्छी बनेगी। आप हमें फ़ीडबैक अपना सेंड कीजिएगा हमारे इंस्टाग्राम और Facebook page Kashmir food fusion पे। हमारी चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा।